हे गाईज वल्कम बैक टू मैं चैनल मैं है पूजा और आप देख रहे हो ब्यूटी टीम्स पर पूजा मेरा एक सब्सक्राइबर ने मुझे कॉमेंट करके बताया है मैं मेरा स्किन डल हो चुकी है चेहरे पे कोई भी निखार लिए है इसका कोई सल्योशन बताईए इसलिए आज मैं ग्लोइंग फेस पैक रेमिडी शेयर करने वाली हो गाईज वीडियो को लास तक देखना है ताकि आपको पता चल से कि मैंने क्या क्या इंग्रिडियन्स यहाँ पर एड़ किया है इस पैक को बनाने के लिए चलिए गाईज वीडियो को शुरू करते है इस ग्लोइंग फेस पैक को बनाने के लिए पहले हमें चाहिए एक चमच बेशन सेकेंड हम इसमें आट करेंगे एक चमच चंदन पाउडर फिर हम एक चमच अलवेर जेल आट करेंगे लास्ट में थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करके इसका एक फाइन पेस्ट बनाना है इस फेस पैक को यूज करने से अब किसकी नेचरिल ग्लोग करेगी लाइटनिंग होगी ब्राइटनिंग होगी और भी बहुत सी प्रॉब्लम की सेलूशन इस पैक में अवलेबल है मेरा फेस पैक बनकी रेडि हो चुका है अभी हम इसको अपलाई करेंगे इस पैक को कैसे अपलाई करते है कैसे वाश करते है और कितने देर तक फेस पे इस पैक को रखना होता है सभी हमने स्टेप बाई स्टेप बताया है इस फेस पैक को हलके हाथों से मसाच करते हुए अपने फेस पे अपलाई करना है गाईस अब सभी के पास मेरा एक रिक्रेस्ट है अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमें, शेयर जरूर करना चैनल में पहली बार आए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बास वाली नोटिफिकरशन मेल को प्रेस कर देना मैं यहां लाती हूँ बहुत सी ब्यूटी टिप्स वीडियो और बहुत सी ब्यूटी प्रॉब्लिम की सेल्यूशन और हाँ, अगर आप कोई दूसरी टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हो जरूर कॉमेंट में बताना, मैं उस टॉपिक पर वीडियो जरूर बनाऊंगी इस फेस पैक को अच्छे से अपलाई करने के बाद 22-30 मिनिट फेस को सूखने के लिए छोड़ देना है जब फेस पैक अच्छे से सूख जाए, एक टिशू को पानी में डैप करके रब करते होए इस पैक को क्लीन करना होता है अगर आपके पास टीशू अबेलेबल ना हो तो आप टावल से या फिर कॉटन की क्लोट से इस फोसेस को फॉलो कर सकते हो इस पोसेस से स्किन में जो भी डैट स्किन सल्ज है वो तुरंत रीमोब हो जाते हैं स्किन से इस पैक को अब वीक में 2-3 वर यूज़ कर सकते हो इस ग्लोइंग फेस पैक को ज़रूर यूज़ तरना और रिजल्ट का ऐसा आया कॉमेंट में ज़रूर बताना फेस पैक को अच्छे से क्लीन करने के बाद नॉर्मल वाटर से अपने फेस को अच्छे से वाश कर लेना है चैनल में ऐसे ही बहुत सी ब्यूटी टिप्स वीडियो शियर किया है अगर आप चाहो तो ज़रूर विजिट करना और थेंक यू गाइस पर वाचिंग मिलेंगे दूसरी कोई वीडियो के साथ और तब तक के लिए बाबाई